ओह, आ गए तुम। यार थोड़ा झलक झलक कर रहा था क्योंकि इस चैप्टर का ही नाम है इंडिया की झलकें, नज़ारे। क्या नाम है? Glimpses of India. अब इसके तीन पार्ट हैं, यानी कि इंडिया के तीन नज़ारों की बात की गई है, जिसमें से पहले पार्ट में बात की गई है goa की। अ baker from goa पहले पार्ट का नाम, और इस पहले पार्ट को लिखने का कष्ट किया है लूसियो रॉड्रिक्स ने। ऑथर का नाम याद कर लो, और इस वीडियो में हम डिटेल में ncert की एक एक लाइन को हम ध्यान से देखेंगे। तो ncert तुम लेकर भी बैठ सकते हो, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट लाइंस होती हैं वो भी हम साथ में नोट करते चलेंगे और उसका मतलब बताते चलेंगे। animated तरीके से पूरी स्टोरी कवर करेंगे ncert की सारी डिटेल्स के साथ, और डिस्क्रिप्शन में तुम्हें मिल जाएगी वर्कशीट। वर्कशीट में तुम्हें मिलेंगे सारे के सारे प्रीवियस 10 इयर्स के previous year question with answers, MCQs और पैसेज एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, जिसमें लेटेस्ट कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस भी मिलेंगे। Line by line summary start करने से पहले एक बार देख लो इस चैप्टर का ओवरव्यू छोटा सा कि इस चैप्टर में है क्या, पढ़ना क्या है। A baker from Goa chapter का नाम है, यानी कि goa के एक baker की बात होगी पूरे स्टोरी में। हाँ, बट एक बात और है कि goa को रूल किया था कई सालों तक पोर्टुगल के लोगों ने, पोर्टुगल कंट्री, वहां के लोगों ने, पोर्टुगीज पीपल ने। तो पोर्टुगीज पीपल जो थे ना, उन्हें ब्रेड्स बड़ी पसंद थी, ब्रेड्स बड़ी ज्यादा पसंद थी। तो यहाँ पर इस स्टोरी में पोर्टुगल के लोगों की बात होगी, ब्रेड्स की बात होगी, और किसकी बात होगी, baker की, goa के। स्टार्ट करते हैं लाइन बाय लाइन summary, जिससे तुम्हें सब कुछ क्लियर होता चलेगा। तुम्हारे पहले ही लाइन में लिख रखा है कि our elders are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days. क्या मतलब है इसका? यहां पर एक लाइन देखो, रेमिनिसिंग नॉस्टैल्जिकली, इसका मतलब होता है कि प्यार से पुरानी यादों में डूब जाना। तो यहाँ पे ऑथर बता रहे हैं, याद रखना कि ये ऑथर ने जो पूरी स्टोरी लिखी है ना, ये अपने बचपन के टाइम पे लिखी है, जब वो छोटे थे। तो अब वो छोटे हैं, वो अपने एल्डर्स को उन्होंने कई बार सुना है बात करते हुए। किस बारे में बात करते हुए? उस टाइम के, उस जमाने के बारे में बात करते हुए कि जब पोर्टुगल के लोग, पोर्टुगीज लोग यहाँ goa में रूल करते थे। और यार देखो, रूल तो करते हैं, जैसे ब्रिटिशर्स ने इंडिया के पूरे में रूल किया, कब्जा किया, बट वो लोग चले जाते हैं, बट उनका कुछ ट्रेडिशन नहीं जा पाता, उनका कल्चर नहीं जा पाता। यहाँ तक कि चाय जो उन्होंने फेमस की, अब चाय हमारे में फेमस है, सबसे ज्यादा फेमस इंडिया में ही अब चाय है। उसी तरह से goa में अब तो पोर्टुगीज लोग रूल नहीं करते, बट उनका फेमस हो चुका है ब्रेड वहां पर। आज goa में बहुत ज्यादा फेमस है ब्रेड, और उस समय पोर्टुगीज लोगों ने इंट्रोड्यूस किया था वहां पर ब्रेड। तो अब ब्रेड को काफी ज्यादा पसंद किया जाता है, और वो ब्रेड्स बनाने वाले आज भी वहां पर हैं। समझ गए, आज भी ब्रेड बनाने वाले goa में हैं। यही ncert की लाइन में लिख रखा है कि the fire in the furnaces has not yet been extinguished.
यानी कि वो जो फर्नेस है जहाँ ब्रेड बनती थी उसकी फायर आज भी बुझी नहीं है, वहाँ आज भी आग जल रही है, आज भी काम चल रहा है। बेकर्स अपने ट्रेडिशनल बैम्बू के साथ आज भी वहाँ पर देखा जा सकता है। अब ये क्या है, ट्रेडिशनल बैम्बू क्या है यार? जब भी baker चलता था ना तो अपने एक हाथ में बांस लेके, बांस की डंडी लेकर चलता था और दूसरे हाथ से वो अपने सर पे रखी हुई बड़ी सी टोकरी को सपोर्ट देता था जिसमें रहती थी सारी की सारी ब्रेड्स। जहां भी वो baker जाता, वो जो एक हाथ से बैम्बू पकड़ा था ना स्टिक, उसे थप थप जमीन पर गिराते हुए जाता कि आवाज होती रहे। उस आवाज को क्या लिख रखा है ncert में? Jingling thud, jingling thud of his bamboo, यानी कि उस बैम्बू का शोर जिससे सबको मालूम पड़ जाए कि हाँ baker आ चुका है। अरे जैसे आज आइसक्रीम वाले चलते हैं तो कभी घंटी या कभी भौंपू भौंपू बजाते हुए चलते हैं ना, सेम वैसे ही। आगे बुक में लिख रखा है तुम्हारे during our childhood in Goa. अब चाइल्डहुड की बात करेंगे ऑथर, क्योंकि ये चाइल्डहुड के ही बारे में अपनी स्टोरी बता रहे हैं कि जब वो बचपन में थे goa में तो जो baker था ना वो एटलीस्ट दो बार आता था उनके पास, दो बार एटलीस्ट baker आता था दिन भर में। एक बार कब? पहली बार जब वो मॉर्निंग में अपना पूरा जो टोकरी रहती थी वो लेकर निकलता था अपने सेलिंग राउंड पे तब, और दूसरा तब जब वो पूरा शाम को आ रहा होता था वापस अपनी सारी ब्रेड्स बेच के एम्प्टी करते हुए। और जब वो आता था, जब भी, चाहे वो पहली बार हो चाहे वो दूसरी बार हो, सारे के सारे बच्चे, ये ऑथर और उनके सारे फ्रेंड्स दौड़ के, सारे कजन भाई बहन सब दौड़ के baker को जाकर घेर लेते थे। क्यों? क्या ये बिल्कुल लालची टाइप के थे कि baker आया baker आया चलो इसकी ब्रेड लेते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसा क्यों नहीं? क्योंकि वो जो ब्रेड थी ना वो तो बल्कि घर के नौकर, सर्वेंट, कोई पास्किन या बास्टिन, ये नौकर के नाम समझ लो, पास्किन या बास्टिन लाके उन्हें देते थे। बल्कि वो तो इसलिए दौड़ते थे कि उन्हें चूज करनी होती थी ब्रेड कि मैं ये चूज करूंगा, मैं वो चूज करूंगा। जैसे हमने बड़े एक्साइटेड होते हैं कि जब कुछ भी आता है तो चूज करने के लिए, तो वो दौड़ते थे चूज करने के लिए ब्रेड कि कौन सी वो लेंगे। क्योंकि baker यार हमेशा दो टाइप की ब्रेड लाता था, एक ब्रेड लोव्स यानी कि रोटी के शेप की ब्रेड जो होती थी बड़े लोगों के लिए, और बच्चों के लिए क्या आती थी? ब्रेड बैंगल्स, यानी कि रोटी नहीं बल्कि एक गोल बैंगल यानी कि चूड़ी के शेप की, अरे जैसे क्रैक्स की रिंग होती है ना, वैसे शेप की रिंग शेप की ब्रेड आती थी बच्चों के लिए। और इन्हीं रिंग शेप की सारी ब्रेड में से कुछ कुछ ब्रेड कभी मीठी मीठी होती थी काफी, तो ये सभी दौड़ते थे कि मुझे वो मीठी वाली ब्रेड मिल जाए, जाकर तुरंत ही इधर उधर से लटक वटक के उसके टोकरे में हाथ मारते कि मुझे वो मीठी वाली ब्रेड मिल जाए। और ये इतने एक्साइटेड होते थे सुबह सुबह खाने के लिए कि ये बिना ब्रश किए ही खा लेते थे। और इसका रीजन वो पता है क्या देते थे कि अरे यार ये शेरों को थोड़ी ब्रश करने की जरूरत होती है, टाइगर बिना ब्रश किए खाते हैं। बट असली रीजन ये था कि कौन जाए मैंगो लीफ को हटाए, तोड़े डंडी में से और फिर ब्रश करे, या फिर दातुन करे जो पुराने जमाने की डंडी से ब्रश करते थे। तो ये सब चीज़ें बच्चों को नहीं पसंद थी इतना लंबा प्रोसेस करना, बल्कि दौड़ के जाकर वो खा लेते थे। और उल्टा ये बोलते कि अभी गर्म चाय पीऊंगा जो सब साफ कर देगी, सब क्लीन अप हो जाएगा, मेरा दांत जम्स जो है सब मर जाएंगे।
अरे वाह, गुड आइडिया।
फिर उसके आगे बताया गया है कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट था, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस था ब्रेड का goa में। क्यों? जब भी किसी को मैरिज गिफ्ट देना होता था ना, तो वो जरूर से मैरिज गिफ्ट में एक स्वीट ब्रेड देता था, स्वीट ब्रेड जिसका नाम था बोल, बी ओ एल। फिर जब भी कोई पार्टी या फीस्ट हो, पार्टी शार्टी हो रही है, तो वहां पर कोई कुछ लाए या ना लाए, बट एक चीज जरूर लाता था, ब्रेड। फिर किसी की भी बेटी की शादी हो, अगर वो बेटी तुम्हारी क्रश है तुम तो दुखी हो जाओगे, लेकिन किसी की भी बेटी की शादी हो तो उसकी माँ को, उस लेडी को जरूर से जरूर से बनाना पड़ेगा क्या? सैंडविचेस, जो उन्हीं ब्रेड की बनती थी जो वो baker प्रिपेयर करते थे। तो समझ रहे हो बेकर्स कितने इंपॉर्टेंट थे। कोई भी फंक्शन हो रहा है वहां पर चाहिए ही। फंक्शन क्या, फेस्टिवल में भी, क्रिसमस भी अगर है तो हर क्रिसमस पे लोग एक दूसरे को गिफ्ट क्या करते थे? केक्स और बोलिनहास। बोलिनहास में ज्यादा दिमाग मत लगाओ, वो एक डिश है जो baker बनाया करता था। और यार आगे लिख रखा है कि baker या फिर ब्रेड सेलर जो था वो क्या पहनता था उन दिनों में मालूम है? एक पेसुलियर ड्रेस जिसको कहते थे कबाई। पेसुलियर ड्रेस का मतलब क्या होता है? पेसुलियर का मतलब स्ट्रेंज या यूनिक। काफी यूनिक सी ड्रेस थी जिसका नाम था कबाई, के ए बी ए आई। क्या ये यूनिक थी यार? देखो एक लॉन्ग फ्रॉक तरीके थी, एक लॉन्ग फ्रॉक तरीके की ड्रेस जो जस्ट नीस के नीचे तक आए, यानी कि बस वो तुम्हारे घुटने को कवर कर दे, ऐसी ड्रेस थी। सोचो आज अगर कोई ऐसा पहन के निकले, कोई एक आदमी जो इसको सेल कर रहा है ब्रेड, वो ऐसा कपड़ा पहन के निकले तो कितना अजीब लगेगा। बट उस समय पे ऐसी ड्रेस पहनते थे जिसे बोलते थे कबाई, और अजीब लगेगा इसीलिए पेसुलियर ड्रेस लिखा है, यानी कि अजीब यूनिक ड्रेस। और आज भी अगर कोई एक हाफ पैंट पहन के निकले goa में जो जस्ट घुटने के नीचे तक आए ना, तो उसे लोग पता है क्या कह के बुलाएंगे जोर से, ए पादर। अरे बताया था ना कि बेकर्स को आज भी लोग goa में पादर कह के ही बुलाते हैं, याद रखना, P A D E R. Next बताया गया है स्टोरी में कि baker अपनी जो मंथली का रिकॉर्ड रहता था, यानी कि हिसाब किताब की किसको कितना ब्रेड बेचा, किससे कितना पैसा लेना है, ये सब ये किसी डायरी में नहीं लिखता था, ये डायरी में नहीं लिखता था, ना ही किसी कॉपी बुक में लिखता था, बल्कि ये एक दीवार पर लिखता था, वो भी पेंसिल से एक दीवार पर लिख लेता था सबका महीने भर का हिसाब, और महीने के एंड में यानी कि मंथ के एंड में जाकर बिल बता के अपना पैसा ले लेता था। और उस समय पे यार बेकिंग ना काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था, यानी कि काफी ज्यादा फायदेमंद धंधा था। बड़े ही ज्यादा ये लोग फायदेमंद धंधा था, ऐसा कैसे पता चलता था? क्योंकि जो ये baker था, इसकी फैमिली थी, ये कभी भूखे नहीं मरती थी। भूखे मरना छोड़ो, यहाँ पर तो ये हाल था कि ये सारे बड़े ही मोटे ताजे थे, तो सबको देख के यही लगता था कि यार ये तो बड़ा ही पैसा छापते होंगे, और ऐसा था भी। उस समय पे बेकिंग काफी अच्छा प्रोफेशन था goa में। फिर यहां पर एक लाइन लिख रखी है कि their plump physique was an open testimony to this. इसका मतलब क्या होता है? Their plump physique, plump physique का मतलब कि pleasantly fat body, fat body, मोटा ताजा शरीर, was an open testimony. Testimony का मतलब स्टेटमेंट, यानी कि प्रूफ, यानी कि इस लाइन का मतलब हुआ दियर प्लम्प फिजिक, यानी कि उसका मोटापा प्रूफ था इस बात का। किस बात का? कि वो काफी ज्यादा खुश और प्रॉस्परस थे।
आगे लिख रखा है, even today any person with jackfruit like physique appearance is easily compare to a baker. यानी कि आज भी अगर goa में कोई जैकफ्रूट लाइक फिजिकल अपीयरेंस, यानी कि मोटा ताजा आदमी दिख गया ना किसी को, तो वो लोग उसे कंपेयर कर देंगे baker से, और फिर उसे कोई पीछे से बोलेगा ए पादर। तो यार ये छोटी सी स्टोरी होती है खत्म, इसकी summary खत्म होती है। अब आओ चलते हैं इसके बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे। सबसे पहला, what are the elders in Goa nostalgic about? ये इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर तुम्हें सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, और आंसर इसका हम सबको पता है कि किस बारे में एल्डर्स goa में बात करते थे उस समय पे, किस बारे में बात करते थे, गुड ओल्ड पोर्टुगीज डेज के बारे में। वो जमाना जब पोर्टुगल के लोग goa पे रूल करते थे, तो कैसे ब्रेड्स कितनी ज़्यादा फेमस थी, कितना प्यार था ब्रेड को लेकर, और आज भी लोग बेकर्स को पादर कह के बुलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि यार baker अपनी अराइवल कैसे दिखाता था मॉर्निंग में, तो कैसे आता था baker? थर्ड जिंगल साउंड बजाते हुए, अपनी जो बैम्बू स्टिक थी उसको रोड पे या जमीन पर बैंग करते हुए या फिर पटकते हुए, जिससे एक आवाज हो, और वो आता अपनी स्टिक को रखता, वर्टिकल स्टिक जो थी वो स्टिक को रखता, उसके ऊपर अपने टोकरे को रखता, और लेडी जो थी ना घर की उसको ग्रीट करता कि गुड मॉर्निंग मैम, और बस इतना देखते ही सारे के सारे बच्चे घर से दौड़ के तुरंत ही जाते baker के पास। फिर यहीं से अगला क्वेश्चन बन सकता है कि क्यों baker के पास बच्चे दौड़ के जाते थे? नहीं, मैं बताया था मैंने तुम्हें कि वो बेकर्स के पास वो खाने के लालच में नहीं दौड़ते थे, बल्कि चूज करने की लालच में जाते थे। ये सब डिटेल्ड आंसर डिस्क्रिप्शन में दी गई वर्कशीट में तुम्हें लिखा हुआ मिल जाएगा, वहां पे सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। एक और क्वेश्चन बचता है कि ये क्वेश्चन ना यार जल्दी आता तो नहीं है, बट आ सकता है, इसके कुछ पार्ट्स आ सकते हैं, जैसे कि क्यों इतना इंपॉर्टेंस था baker का। तो यहां पर तुम्हें चार चीजें लिखनी होगी। ये चार चीजें कि मैरिज गिफ्ट्स में कितना इंपॉर्टेंट था, कि जब भी किसी को मैरिज गिफ्ट देना है तो वो क्या देता था मैरिज गिफ्ट में, स्वीट ब्रेड जिसको बोल बोलते थे। फिर पार्टी या फीस्ट हो रही हो तो वहां पे ब्रेड चाहिए सबको, डॉटर की एंगेजमेंट है तो वहां पर जरूर से सैंडविच बनाना है। फिर क्रिसमस पे केक्स और बोलिनास हमेशा चलता था, बड़ा ही फेमस था। फिर उसके बाद एक आखिरी क्वेश्चन, आखिरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हम कैसे कह सकते हैं कि baker, बेकिंग, बेकिंग ये धंधा उस समय पे प्रॉफिटेबल था, काफी अच्छा प्रोफेशन था उस टाइम का, ओल्ड एज का, क्योंकि बेकर्स की फैमिली कभी भूखे नहीं मरती थी, ncert में लिखा है नेवर स्टार्व्ड। फिर baker की जो फैमिली थी, उसके जो सर्वेंट्स थे और baker खुद, ये सब के सब बड़े ही खुश दिखते थे, और ये सारे की प्लम्प फिजिक इस बात की ओपन टेस्टिमनी थी, यानी कि इन सब की प्लम्प फिजिक, इन सब का मोटापा इस बात का प्रूफ था कि ये सारे काफी ज्यादा प्रोफेसर, काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस करते हैं और काफी प्रॉस्पेरस हैं इन सब के सब। अब इसके MCQs, कॉम्पिटेंसी क्वेश्चन, यानी कि लेटेस्ट टाइप के क्वेश्चन जो CBSE घुमा घुमा कर पूछता है, वो सब तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई पीडीएफ में, वर्कशीट में मिल जाएगा। जाओ उसे डाउनलोड करो, उस पीडीएफ को सॉल्व करो, और इसके बाहर से अगर इस वीडियो को तुमने ध्यान से देखा है, वो वर्कशीट सॉल्व कर लोगे तो उसके बाहर से कुछ भी नहीं आने वाला। ये चैप्टर खुद भी एक बार ncert से देख लेना, सब कुछ मैंने समझा दिया है।
इस वीडियो को लाइक कर अगर पसंद आया और इस वीडियो को सब में बांट दे, और उसके बाद क्या जाना, जा पढ़ ले।